नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पहाड़ एकेडमी में। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं daily 35 प्रश्न का हम यहाँ पर लक्ष्य रखते हैं। तो ज़्यादा समय नहीं लेंगे आपका, क्योंकि आपने सभी चीज़ें जो है अच्छे से पढ़ी है। तो शुरू करते हैं दोस्तों बिना किसी देरी के साथ। पहला जो प्रश्न है कि Uttarakhand में प्रसिद्ध घंटाकर्ण मंदिर किस जनपद में स्थित है? किस जनपद में स्थित है दोस्तों? इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टिहरी जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि पाताल रुद्रेश्वर गुफा स्थित है। तो पाताल रुद्रेश्वर गुफा कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, यह कहाँ पर है दोस्तों? यानी कि चंपावत जनपद में आपका स्थित है। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला जो प्रश्न है कि Uttarakhand में शबाली बानो किस खेल से संबंधित है? तो शबाली बानो किस खेल से संबंधित है दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या है? थ्री का जो राइट आंसर है आपका, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टेबल टेनिस से इनका संबंध है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार है, दरबार साहिब के जनपद में स्थित है। तो दरबार साहिब के जनपद में स्थित है, इसका राइट आंसर क्या है? Option number A, Darbar Sahib आपका बागेश्वर जनपद में स्थित है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में से अषाढ़ी कौथी किस मेले को कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या रहेगा आपका? यानी कि ऑप्शन नंबर ए, बग्वाल मेले को कहा जाता है। तो बग्वाल मेला दोस्तों आप सभी को पता है टनकपुर चंपावत में यह मेला लगता है। अगला प्रश्न है, Uttarakhand में रामनवमी किस आभूषण को कहा जाता है? तो रामनवमी किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि गुलबंद को कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर सात है कि परमार वंश का चरित्रहीन राजकुमार कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, पराक्रम शाह को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि अभागा शहजादा कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सुलेमान शिकोह। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रश्न नंबर नौ है कि पंवार शासनकाल में सामाजिक व्यवस्था थी, तो इसका राइट आंसर क्या है? किस प्रकार की व्यवस्था थी? तो पंवार शासनकाल में दोस्तों जो है पितृसत्ता पितृसत्तात्मक जो है कैसी सामाजिक व्यवस्था थी। अगला है मानेक बुग्याल के जनपद में स्थित है, तो किस जनपद में है? टिहरी, चमोली, उत्तरकाशी या रुद्रप्रयाग। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, यह जो है आपका उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि केदार जू कहते हैं, तो किसे कहते हैं? इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? थल केदार, बूढ़ा केदार, कल्प केदार या ओम पर्वत को। तो केदार जू दोस्तों किसे कहा जाता है? थल केदार को कहा जाता है। तो किस जनपद में यह स्थित है? यह आपके लिए क्या है दोस्तों? होमवर्क है। तो अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है अजय पाल द्वारा कौन सी नापतोल पद्धति प्रचलित की गई थी? तो आपको बताना है दोस्तों, माथा, पाथा, नाली, मुट्ठी या खार। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पाथा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है पाथा। अगला है, माधो सिंह भंडारी किसका सेनापति था? तो किसका सेनापति था दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, मलेथा की गोल आपने पढ़ी होगी। अगला प्रश्न है कि किस पंवार शासक की मृत्यु रघुनाथ मंदिर में हुई थी? तो आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या है? Option number A, Jaikirti Shah दोस्तों, इसकी जो मृत्यु कहाँ हुई थी? रघुनाथ मंदिर में हुई थी। अगला है कि नंदा राजात में किस चंद राजा ने छतोली भेजी थी? तो किसने भेजी थी दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? सोमचंद, कल्याणचंद, देवचंद या बाज बहादुर चंद। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बाज बहादुर चंद। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस पंवार शासक के समय श्रीदेव सुमन की मृत्यु हुई? तो किसके समय हुई दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन प्रद्युमन शाह, नरेंद्र शाह, कीर्ति शाह या मानवेंद्र शाह। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नरेंद्र शाह। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सत्रह है, किस पंवार शासक के दरबार में नौ रत्न थे? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? यानी कि ऑप्शन नंबर ए, फतेह शाह। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अठारह है, चंद वंश का प्रथम शासक जो दिल्ली सल्तनत के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के दरबार में भेंट अर्पित करने गया था। तो इसका राइट आंसर क्या है? लक्ष्मीचंद है, ज्ञानचंद है, देवीचंद है या कीर्ति चंद है? तो जो फिरोज शाह तुगलक के समय गया था दोस्तों, उसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गरुड़ ज्ञानचंद। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि केदारनाथ आपदा की सच्ची कहानियाँ पुस्तक के लेखक कौन है? तो किसकी पुस्तक है दोस्तों? रमेश पोखरियाल निशंक की है, शैलेश मटियानी है या मंगलेश डंगवाल या रस्किन बॉन्ड? तो इसका राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रमेश पोखरियाल निशंक। अगला है, जलेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या रहेगा आपका? कर्णप्रयाग में दोस्तों यह मंदिर आपको देखने को मिलेगा। अगला है, खतोड़वा त्योहार संबंधित है। तो जो खतोड़वा त्योहार है दोस्तों वो किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पशुओं से दोस्तों यह त्योहार संबंधित है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बिखौती के नाम से जाने जाने वाला त्योहार है। प्रश्न नंबर बाईस, इसका राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बैसाखी या लोहारी या दीपावली या दुर्गाष्टमी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बैसाखी। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कवि चित्रकार मोलाराम चित्रकला चित्रकला की किस शैली के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गढ़वाली चित्रकला चित्रकला के लिए जो है प्रसिद्ध है। अब आता है कि पंवार वंश में आय व्यय का अधिकारी कौन होता था? कौन होता था दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए, जो पंवार वंश में जो आय व्यय का अधिकारी था वो क्या था दोस्तों? दीवान होता था।
अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 25 है कि निम्न में से नंदा देवी महोत्सव मनाया जाता है। तो कहाँ मनाया जाता है? इजी सा प्रश्न है, Uttarakhand में दोस्तों यह मनाया जाता है। अब आता है अगला है, प्रश्न नंबर 26 है कि बिरथी जलप्रपात स्थित है। तो कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, पिथौरागढ़ जनपद में दोस्तों यह स्थित है। अगला है कि Uttarakhand का प्रसिद्ध मंदिर सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? सभी को पता है दोस्तों, कट्टारमल अल्मोड़ा में दोस्तों आपको यह देखने को मिलेगा। तो अब बताना है दोस्तों आपको मुरखली है, इस प्रकार के प्रश्न जो है आयोग में अधिकतर बनते हैं। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो क्या है? आभूषण है, पकवान है, त्योहार है या स्थान है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए, मुरखली क्या है आपका एक आभूषण है। अगला है कुमाऊं का रंगीला बादशाह कहा जाता है। तो कुमाऊं का रंगीला बादशाह किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि देवीचंद को कहा जाता है। अगला प्रश्न है Uttarakhand में उगाई जाने वाली फसलों का सही महत्वपूर्ण समूह कौन सा है? तो आपको बताना है, चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जो Uttarakhand में जो उगाई जाने वाली फसलों का जो <clears throat> सबसे महत्वपूर्ण क्रम है वो है गेहूं, धान, मंडुआ और आलू। तो ये महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसे आपको नोट कर लेना है। प्रश्न नंबर तीस काफी महत्वपूर्ण है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न दोस्तों थर्टी वन है कि नवादा देहरादून में किस रानी का महल था? तो इसका राइट आंसर आपका क्या रह जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कर्णावती का। अगला है कि नैनीताल में कुमाऊं परिषद का गठन किसने किया गया था? तो नैनीताल में जो कुमाऊं परिषद का गठन कब हुआ था दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1916 में हुआ था। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अल्मोड़ा में कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना सभी को पता है आपको, ऑप्शन नंबर डी 1912 में यह होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? तो कौन था? ई गार्डनर जो है दोस्तों कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर था। तो अगला है कुमाऊं का पौराणिक नाम है, तो आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या है? आपको सभी को पता है मानसखंड। केदारखंड किसका है? गढ़वाल का है। और मानसखंड किसका है दोस्तों? आपका कुमाऊं का पौराणिक नाम है। अगला है प्रश्न नंबर छत्तीस है, इस वीडियो का जो अंतिम प्रश्न है कि मल्ल राजा कुमाऊं को किस नाम से पुकारते थे? तो मल्ल राजा जो है दोस्तों कुमाऊं को किस नाम से पुकारते थे? इसका राइट आंसर क्या रहेगा आपका? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पर्वत डोटी। तो ये थे दोस्तों महत्वपूर्ण जो प्रश्न थे, 36 प्रश्न थे। जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें भी आपके 36 प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर जरूर करें।